नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 21 अक्टूबर 2021 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। शुरू करते हैं शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं किया तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो शाम की पहली ताज़ा खबर Breaking News है, हिमाचल किन्नौर के छितकुल में लापता पांच ट्रैकरों के शव मिले, चार की तलाश जारी। तो हिमाचल प्रदेश के उत्तरकाशी के हर्षित से हर्षिल से जो है हिमाचल प्रदेश के छितकुल में ट्रैकिंग के दौरान लापता हुए पांच ट्रैकरों के शव मिल गए हैं, जबकि चार लापता लोगों की तलाश जारी है। दो को रेस्क्यू कर लिया गया है, इनमें एक की हालत गंभीर है। जिस स्थान पर शव मिले हैं वहां पर करीब चार फीट बर्फ थी। सेना के हेलीकॉप्टर की मदद से शवों को बरामद किया गया। डीसी किन्नौर आबिद हुसैन सादिक ने बताया कि सेना, आईटीबीपी और किन्नौर पुलिस ने संयुक्त अभियान चलाकर पांच लोगों के शव जो है बरामद किए हैं। अगली न्यूज़ आपके सामने, हिमाचल शिक्षा बोर्ड 6 दिसंबर से आयोजित करेगा दसवीं और बारहवीं कक्षा के प्रैक्टिकल परीक्षाएं। तो प्रैक्टिकल परीक्षाएं 20 दिसंबर तक होंगी। दसवीं की प्रैक्टिकल परीक्षाएं 6 से 10 दिसंबर और जमा दो की प्रैक्टिकल परीक्षाएं जो है 13 से 20 दिसंबर तक होंगी। स्कूल शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर सुरेश कुमार सोनी ने बताया कि शैक्षणिक सत्र 2021 से 22 की टर्म एक में दसवीं और बारहवीं कक्षा की प्रैक्टिकल परीक्षाओं का संचालन आंतरिक रूप से स्थल पर प्रश्न पत्र सेट कर जो है निर्धारित की गई तिथियों में जो है होगा। तो हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड शैक्षणिक सत्र 2021 से 22 की टर्म एक की प्रैक्टिकल परीक्षाएं 6 दिसंबर से लेगा। प्रैक्टिकल परीक्षाएं जो है 20 दिसंबर तक होंगी। दसवीं की प्रैक्टिकल परीक्षाएं 6 से 10 दिसंबर और जमा दो की प्रैक्टिकल परीक्षाएं जो है 13 से 20 दिसंबर तक होंगी। स्कूल शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर सुरेश कुमार सोनी ने बताया कि शैक्षणिक सत्र 2021 से 22 की टर्म एक में दसवीं और बारहवीं कक्षा की प्रैक्टिकल परीक्षाओं का संचालन आंतरिक रूप से जो है स्थल पर प्रश्न पत्र सेट कर निर्धारित की गई तिथियों में होगा। आपकी अगली न्यूज़ आपकी, हिमाचल धान से लदे ट्रैक्टर लेकर पहुंचे किसान, लघु सचिवालय के बाहर किया प्रदर्शन। तो हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले में भारतीय किसान यूनियन ने धान खरीद को लेकर आंदोलन शुरू कर दिया है। किसानों ने धान से लदे ट्रैक्टर लघु सचिवालय के बाहर खड़े कर प्रदर्शन किया। किसानों ने जो है एसडीएम पांवटा के कार्यालय के बाहर धरना, प्रदर्शन और नारेबाजी की। किसानों ने कहा कि धान खरीद के नाम जो है लेट लतीफ़ी किसी भी सूरत में बर्दाश्त बर्दाश्त जो है नहीं की जाएगी। प्रदर्शन कर रहे किसानों ने ज़िले में तीन धान खरीद केंद्र शुरू करने की मांग रखी। अगली न्यूज़ आपके सामने, फतेहपुर उपचुनाव पेड़ों पर टांग दिए मोदी और नड्डा के कटआउट। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं, फतेहपुर विधानसभा क्षेत्र के ग्रामीण इलाकों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा के फ़ोटो जो है पेड़ों से बंधे हुए पाए गए, बांधे हुए पाए गए, कटआउट बांधे भी भाजपा के पटके से हैं। अगली न्यूज़ आपकी, चुनाव आयोग नोटिस पर तीन दिन बाद भी मुख्यमंत्री कार्यालय से नहीं मिला जवाब। तो हिमाचल प्रदेश में भारत निर्वाचन आयोग के आदेशों और निर्देशों को लेकर सरकारी तंत्र गंभीर नहीं है। इसका ताज़ा उदाहरण मुख्यमंत्री के ओएसडी के खिलाफ मिली एक शिकायत के जवाब को लेकर देखने को मिला। अगली न्यूज़ आपके सामने, कुल्लू दशहरा लंका दहन से उत्सव का समापन, रघुनाथ जी की निकाली रथ यात्रा। तो देवभूमि कुल्लू के ऐतिहासिक ढालपुर मैदान में सात दिनों तक चले विश्व प्रसिद्ध देव समागम यानी अंतर्राष्ट्रीय दशहरा उत्सव का समापन लंका दहन से हो गया। इस मौके पर भगवान रघुनाथ की भव्य रथ यात्रा निकाली गई। उत्सव में विराजमान देवी देवताओं ने भी इस यात्रा में जो है भाग लिया। अगली न्यूज़ आपके सामने, सुजानपुर की जैन गली में देर रात सुलगी एवन टेलर की दुकान, कपड़े और मशीनरी राख। तो सुजानपुर के वार्ड नौ में जो है बुधवार देर रात एवन टेलर की दुकान में जो है आग लग गई, जिससे अंदर रखे कपड़े और मशीनरी राख हो गई। आग बुधवार देर जो है रात्रि करीब बारह बजे लगी। हुआ यूँ कि सुजानपुर की जैन गली ओल्ड पटियाला बैंक शाखा के पास एवन टेलर शॉप से लोगों ने धुआँ उठता देखा, साथ ही कपड़े जलने की दुर्गंध भी आ रही थी, जिस पर लोगों ने शोर मचाना शुरू किया। अगली न्यूज़ आपके सामने, हिमाचल एक्सीडेंट, ट्रक से टक्कर के बाद बॉडी से अलग हो गया टिप्पर का इंजन, चालक की मौत। तो आम से न्यूज़ है कि मुबारकपुर दौलतपुर मुख्य मार्ग पर टिप्पर व ट्रक की भिड़ंत में एक की मौत हो गई, जबकि दो लोग घायल हो गए। टिप्पर भरवाई से कुनेरन स्थित क्रशर से सामान लेने जा रहा था। अगली न्यूज़ आपके सामने, हिमाचल पुलिस डूबते को पुलिस का सहारा, मंडी में ऐसे बचाए डूब रहे युवक की जान। तो मंडी मंडी पुलिस को जो है सूचना मिली कि भ्योली पुल के नीचे कोई व्यक्ति पानी में डूब रहा है, जिस पर पुलिस के जवान तुरंत मौके पर पहुँचे और युवक को ब्यास नदी से सुरक्षित बाहर निकाला, निकाल लिया गया। पुलिस अधीक्षक ने बताया कि युवक को जोनल अस्पताल मंडी पहुंचाकर उसका चेकअप करवाकर जो है घर भेज दिया गया है। अगली न्यूज़ आपके सामने, हिमाचल उपचुनाव मुख्यमंत्री का विरोधियों पर निशाना, कहा दो नवंबर को पता चल जाएगा। तो नूरपुर से न्यूज़ है कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर गुरुवार को रहन स्टेडियम में कहा कि दो तारीख को पता चल जाएगा कि उपचुनावों के परिणाम क्या हैं। उन्होंने कहा कि प्रदेश के एक लोकसभा व तीन विधानसभा के उपचुनाव हो रहे हैं और भाजपा सभी चुनाव जीतेगी। महँगाई के बारे में जवाब देते हुए कहा कि महँगाई बेरोजगारी कांग्रेस काल से रही है।
अगली न्यूज़ आपके सामने, हिमाचल में कोरोना से जान गंवाने वालों को आश्रित वालों के आश्रितों को मिलेंगे पचास हज़ार, डीसी करेंगे भुगतान। तो हिमाचल प्रदेश में जो है कोरोना से जान गंवाने वाले लोगों के आश्रितों को पचास हज़ार रुपये का भुगतान करने के आदेश जो है जारी कर दिए गए हैं। इसके लिए राजस्व विभाग की ओर से सभी जिला के डीसी को मृतकों को आश्रितों को यह राशि देने संबंधी आदेश दिए गए हैं। अगली न्यूज़ आपकी, चंबा में पाकिस्तान, अफगानिस्तान व बांग्लादेश बांग्लादेश के खिलाफ नारेबाजी। तो पड़ोसी देश में जो है हिंदुओं पर हो रहे अत्याचारों को रोकथाम को लेकर विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल, मातृशक्ति व अन्य संगठनों ने जो है सड़कों पर उतर आए हैं। वीरवार को विश्व हिंदू परिषद के प्रांत उपाध्यक्ष डॉक्टर केशव वर्मा की अगुवाई में विभिन्न हिंदू संगठनों ने जो है चंबा में डीसी ऑफिस के बाहर धरना प्रदर्शन किया। अगली न्यूज़ आपके सामने, 12 से 14 नवंबर तक होगा चंबा उत्सव, कुलदीप शर्मा मचाएँगे धमाल। तो ऐतिहासिक चंबा चौगान में 12 से 14 नवंबर तक चंबा उत्सव का आयोजन किया जाएगा। इसका आयोजन वंदना कला मंच चंबा द्वारा किया जाएगा। पहाड़ी संस्कृति के संरक्षण व संवर्धन को लेकर इस तीन दिवसीय उत्सव का आयोजन होगा। अगली न्यूज़ आपके सामने, डमटाल में अनियंत्रित होकर डिवाइडर पर चढ़ा क्रशर से भरा टिप्पर, बड़ा हादसा टला। तो राष्ट्रीय राजमार्ग अंदरून डमटाल के नज़दीक क्रशर से भरा एक टिप्पर जो है खराब हो जाने से डिवाइडर पर चढ़ गया। गनीमत यह रही कि कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ। अगली न्यूज़ आपके सामने, फिर आग का तांडव, झोंपड़ी में लगी आग, दो झुलसे। तस्वीरें आप देख सकते हैं। तो हिमाचल के मंडी जिले में आग ने एक बार फिर तांडव मचाया। इस बार प्रवासियों की झोंपड़ियों में आग लगी। आग लगने के कारण दो लोगों की जो है झुलसने से मौत हो गई है। घटना मंडी जिले पुलिस थाना सुंदर नगर के जो है धनेश्वरी गाँव में घटित हुई है। तो दोस्तों ये थी आज जो है 21 अक्टूबर 2021 की हिमाचल प्रदेश की जो है आज शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को जो है लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma ALL HP Notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।